दोस्तों क्या कभी आपने सूचा है कि जंगल की सबसे बड़ी छिपकली कोमोडर ड्रैगन और जंगल का डॉन कहे जाने वाले बाग इन दिनों के बीच में अगर मुकाबला हो जाए तो कौन जितेगा जहां तक हम जानते हैं कि मसल्स पावर में बागों को हडाना सेर के भी की बात नहीं होती है लेकिन यहां छिपकली भी बहुत ज्यादा जहरीली होती है यह जिसे एक बार काट ले उसके मौत तय होती है तो इस वीडियो में आपको इन दोने के फाइटिंग स्कील और स्थियंत के बाड़े बाताने वाले हैं जिससे हम सभी तैग कर सकते हैं कि आ दोस्तों चीते की रफ्तार के बारे में आप तो काफी सुन चुके हैं आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसी चिपकली की बारे में बताएंगे जो कि 12 मिल प्रती घंटी के रफ्तार से दोर शकती है आपको लग रहा होगा कि दिवार पर चलने वाली चिपकली में इतनी पूर्ति कैसी आएगी लेकिन हम जिस छिपकली की बात कर रहे हैं उसकी तस्वीर देखकर आपको लगेगा यह तो किसी मगरमच से कम नहीं है जी हाँ हो सकता है कि आप इसे छिपकली मानने के लिए त्यार ही ना हो इसका नाम कोमोड़न ड्रेगन है यह मुख रूप से इंड इस्टेलिय में पता चला था इस्टडी बताती है कि यह पच्चास हजार सल पहले इस्टेलिया से गाइब हो गए थे बताते हैं कि इस ड्रेगन के मुह में एक खत्राक वैक्टिरिया पाए जाती है और यह जिसे काट ले उसकी मौत सुनिक्षित है जहरीली छिपकली ऐसे में यह मस्ती वाली चाल से उस जक्मी सिकार के पीछे गंद सुन्ते हुए पहुच जाती है क्योंकि इन्हें पता होता है कि उस ज्यादा दूर नहीं जा सकता यह बड़े भालू और भैस को भी मार सकती है कुछ हाथी भिलुक्त हो चुके हैं जिनके बारे में कहा जात है कि कोमोडो ड्रेगन नहीं उन्हें खत्म कर दिया सिकार करने का इनका अलग तरीका होता है यह चीपकर इंतिजार करते हैं जैसे ही कोई जानवर करीब आता है तो यह जरीली मुझ खोल कर लपकती है इनके साथ दात होते हैं और इनकी स्कीन के नीचे छोटी-छोटी हजा साथ भरो हड्या होती है ऐसे में इनका सरीर खुदी धाल का काम करता है यह अपने वजन का 80 फिर्जदी मांच एक बार में खा सकती है इनका पाचन प्रक्रिया श्लो होता है ऐसे में यह एक बार सिकार करने का बात धूप सेकती है जिससे वह पच जाए एक पर खाने पर यह महीने भर ऐसे ही रह सकती है ये इतने बड़ी सिकारी होते हैं कि छो मिल दूर से ही सूंग लेते हैं और जमीन पर चलते समय दफन सौग को भी नहीं छोड़ते हैं तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अब तक आपको समझ आ चुका होगा कि कोमोडन ड्रैगन कितना खतनाक है और आप कभी भी इनका सामना करना नहीं चाहेंगे क्योंकि ये काट ले तो आप चाहे तो वहाँ से बच के निकल सकते हैं लेकिन आपकी मौत तय है तो वीडियो पसंद आगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सेर करें और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें बाग बाग भी बिग कैट फैमली का सद्दस से है लंबाई में ये चीता और तिंदुआ और सेर सबसे बड़ा होता है इसके सरीर पर काली धारिया होती है ये सरीर सफेद नीला और नारंगी कलर का भी होता है इससे ये असानी से ये प्रति घंटा की राबतार से दोर सकता है ये अपना सिकार करने के लिए साथ फिर तक उजी चलाना लगा सकता है तो दोस्तों अब तक अपताय कर चुके होंगे कि आखिर कॉमिडर ड्रागन बाग के बीचे मुकाबला होगा तो कौन जीतेगा जहां तक मसल्स पावर की बात है तो बाग की मसल्स पावर के आगे तो सेरी भी नहीं ठीक पाता तो यह इतना जल्दी कैसे ठीक ही गा लेकिन अ जाने के बाद उसकी मौत होनी तय है तो इससे यह पता चल गए कि दोनों अपने रूप में माहिट सिकारी है और दोनों का मुकाबला होना तो लगवक बहुत ही कम चांस होता लेंगी कभी-कभी मुकाबला भी देखा जा चुका है तो उमीद करते हैं कि आपको वीडियो प बटन जोड़ता बादें